जब किसान आंदोलन चल रहा था तब इनोंने कहा कि कॉंग्रेस द्वारा प्रयोजी थे जब अही रेज्मेंट का आंदोलन चल रहा था तब जब करमचारी आंदोलन कर रहे थे और पेंशन स्कीम को तब इन्होंने कहा कि कौंग्रेस द्रायोजी थे यह सरकार हर चीज में राजनितिक द्रिश्टी से हर बात को देखे वह वी वर्ग अपनी बात रखे तो वर्ग की जब आभी पीछे सफाई करमचारी और रामिन चोग की द्रार प्राजीट ये इस तरह का मैं समयत आंकि सरकार जहें प्र이나 की मंत्रियों द्वाज़ार विक्त्र को प्रधर्शित करने का का मान स्य Неखाना कर करके कि स security लेकिन हर्याना के अंदर 498 स्कोलों को बंत करने का जो निरने लिया सब्सक्राइब यह था हर्याना में कि नो साल से शिक्षकों की भरती नहीं हुई थी शिक्षकों की परियाब संख्या ना होने के कारण की बच्चों की संख्या की कारण ना उसकी वज़े से ना तो बेरोजगार नौजवानों को रोजगार मिल पाया कितनों की जो है पातरता का समय सीमा समाप्त हो गया उनके वभीशे बरबाद हो गए भर्याना के अंदर और दूसरी ओर स्कूलों को बंद करने का भी दिन लिया गया जिसकी वज़े से बच्चो तक को धर्नों पर बैठना पड़ा हर्याना की यह स्थिति है कि मनेटी एम्स सरकार नो साल हो गए 2014 में इसकी घोष्णा की गई थी चौदा से पांच साल लगे केवल केविनेट को पास कराने में 2019 के चुनाओं से जस्थ पहले केविनेट में वो पास करा दिया ताकि 2019 के चुनाओं में इसकी मदद ने अब दुबारा से चार साल से उपर टाइम हो गया एक इट भी वहां पे धरातल पे सरकार के कोई अभी तो यह अब कब तक काम शुरू होगा और यह अगर फाउंडेशन रखेंगे भी 24 से पहले तो कौन विश्वास करेगा अगर मेरे को ऐसा लगता है कि चौदा में घुशना पांच साल के बाद केविनेट में पास पांच साल के बाद फाउंडेशन स्टोन उसके पांच साल क узमन चुका है तो खटर सरकार कि इस पर क्या मंचा नीयत ऐसा लगता है कि खटर सरकार की नीयत इस मनेठि एमस को था प्तर समान के घा rep anger तो भी दायक, राव याद दून्द सींदी